प्रिय विद्यार्थियों, आज हम पढ़ेंगे हाड़ौती शैली। हाड़ौती शैली का क्षेत्र कोटा, बूंदी और झालावाड़ रहा है। इसके प्रश्रयदाता भीम सिंह, अर्जुन सिंह, राजा उम्मेद सिंह, जो स्वयं एक अच्छे कलाकार थे, चित्रांकन को सशक्त बनाने के लिए पुरजोर सहायता और रुचि दिखाई इन्होंने। विशन सिंह बड़े कला मर्मज्ञ थे। राजा अर्जुन सिंह की कला के प्रति योगदान रहा है। इस इस शैली के चित्रकार छतर सिंह, डोडिया आदि रहे हैं। इस काल में कुछ विशेष कृतियां बनी है, वो राग दीपक और राग भैरवी का काल रहा है। ये घुड़सवारी की अत्यंत महत्ता है। शिकार के चित्र अतुलनीय बने हैं। कोटा के राजाओं में विनोद प्रीता के कारण आमोद प्रमोद की बाहुल्यता चित्रित है। रुक्मणी हरण इस शैली का सराहनीय चित्र रहा है। प्राकृतिक दृश्यों में सांप, हाथी, चीते, बंदरों और यूरोपियन तकनीक से बनाया गया है। नायिका भेद, राग रागिनियों के चित्र, राजाओं के भोग विलास के चित्र, वनों के सुंदर चित्रण, बारहमासा, कृष्ण लीला, रसिक प्रिया आदि यहाँ अच्छे ढंग से चित्रित किए गए हैं। इस समय निजत्व का नाश होने लगा और मुगल दक्खन के अतिरिक्त जयपुर, जोधपुर और यूरोपियन प्रभाव भी इन चित्रों में दिखाई देने लगा। श्रृंगार पक्ष पर कलाकारों ने अत्यधिक प्रभाव दिखाया। राग तोड़ी का प्रसिद्ध चित्र है कोटा शैली का। नारी चित्रण सराहनीय है। बूंदी शैली से मेल खाती हुई चित्र है। सामाजिक जीवन को भी अंकित किया गया है। भित्ति चित्रण की बाहुल्यता है। पेड़ से कांटा निकालते हुए नायिका बड़ी विशिष्ट है। नीला, काला, लाल रंग अधिक प्रयोग किए गए हैं। सोने का भी भरपूर प्रयोग किया गया है। बूंदी शैली में लाल रंग की अधिकता है। वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव है। जल में चंचल लहरी, सफेद रंग और वृक्षों में लाल पीली रंगतें हैं। गोलाई लाने के लिए छाया प्रकाश दिखाया है। रंगों के साथ सोने चांदी का प्रयोग है। जंगलों में शिकार के चित्र प्रभावी रूप में चित्रित हैं। नारियों के मुख गोल, पुरुष आकृतियां कुछ लंबी बनाई गई है। आकृतियां लालित्यपूर्ण है और पुरुष आकृतियां वीरतापूर्ण है। पोशाक में चमकदार जामा है। स्त्रियों के पहनावे में ओढ़नी, लहंगा, हाथों और कानों में चमकदार आभूषण दिखाए गए हैं। इस प्रकार से हाड़ौती शैली में कोटा और बूंदी शैली को विशेष चित्रित किया गया। एक झालावाड़ क्षेत्र में भी यहाँ की हवेलियां वगैरह।